नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Aaryaa News पर। आपके साथ मैं हूं पल्लवी रविंद्र सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जो राजनीति से जुड़ी हुई आ रही है। बीजेपी विधायक शीतल पांडे को विरोध झेलना पड़ा है। सांसद कमलेश के बाद अब बीजेपी विधायक का विरोध किया गया। बाढ़ प्रभावित मझरिया पहुंचने पर भगाए गए हैं शीतल। शीतल पांडे को ग्रामीणों ने गांव में एंट्री ही नहीं लेने दी। आपको बताते चले, गोरखपुर के खजनी क्षेत्र के मझरिया गांव का ये पूरा मामला है, जहां पर बीजेपी विधायक को विरोध का सामना करना पड़ा है। इस वक्त की बड़ी खबर आपके टेलीविजन स्क्रीन पर है। आपकी जानकारी के लिए आपको बताते चले, एक बार फिर से बीजेपी विधायक को विरोध का सामना करना पड़ा है। गोरख खजनी के मझरिया गांव का ये पूरा मामला है। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपके टेलीविजन स्क्रीन पर, बाढ़ प्रभावित मझरिया पहुंचने पर शीतल भगा दिए गए। गांव वालों ने शीतल को गांव में एंट्री नहीं लेनी दी। शीतल पांडे को गांव में घुसने भी नहीं दिया ग्रामीणों ने। उन्होंने सीधे तौर पर कहा है कि सुध नहीं लेते हैं जनप्रतिनिधि जो हैं। गोरखपुर के खजनी के मझरिया गांव का यह पूरा मामला है, जहां पर शीतल को विरोध का सामना करना पड़ा है। बीजेपी के विधायक हैं शीतल पांडे और उन्हें गांव वालों ने एंट्री नहीं लेने दी गांव में। एक और बड़ी खबर आ रही है, आपको बता देते हैं। आईएएस मयूर महेश्वरी से यूपीएफसी के एमडी का चार्ज जो है वो वापस ले लिया गया है। यूपी वित्त निगम के एमडी का चार्ज वापस लिया गया है महेश्वरी से। आपको बता चलूं, यूपी सीडा सीईओ मयूर महेश्वरी से यूपीएफसी का चार्ज वापस लिया गया है। आईएएस विकास गोठवाल की स्टडी लीव मंजूर कर ली गई है। लीव जो है वो मंजूर कर ली गई है और इसी के साथ साथ चार्ज भी उनसे यूपीएफसी का वापस ले लिया गया। औद्योगिक विकास के सचिव हैं विकास गोठवाल। सरकार ने छुट्टी जो है उनकी वो मंजूर कर ली। बड़ी खबर आपके टेलीविजन स्क्रीन पर है। औद्योगिक विकास के सचिव हैं विकास गोठवाल और आपको जानकारी के लिए आपको बताते चले, छुट्टी मंजूर करते हुए चार्ज वापस ले लिया गया है। सरकार ने छुट्टी जो है वो मंजूर कर ली। देश भर में आज से गणेश उत्सव की शुरुआत हो रही है। आपको बता चले, भाद्रपद में शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को भगवान गणपति का जन्मोत्सव मनाया जाता है। महाराष्ट्र समेत पूरे देश में गणपति मोरया की पूजा धूमधाम से की जाती है, लेकिन इस बार मुंबई के पंडालों में दर्शन की अनुमति नहीं होगी। यहाँ धारा 144 लागू कर दी गई है। साथ ही जुलूस निकालने पर भी पूरी तरीके से प्रतिबंध लगा दिया गया। महाराष्ट्र सरकार ने कहा है कि कोविड महामारी के चलते गणेशोत्सव के दौरान लोगों को पंडाल में जाने की अनुमति नहीं होगी। राज्य के गृह विभाग की ओर से कहा गया है कि पंडाल से केवल ऑनलाइन दर्शन की अनुमति दी जाएगी। इससे पहले गृह विभाग ने एक परिपत्र में कहा था कि उत्सव के दौरान सामाजिक दूरी का कड़ाई से पालन करना चाहिए। नए परिपत्र में कहा गया कि दोनों लोगों को गणेश पंडालों में जाने की अनुमति नहीं होगी। बीएमसी ने आज से शुरू हो रहे गणेश उत्सव के लिए नए दिशा निर्देश जारी कर दिए, जिसके तहत सार्वजनिक पंडालों में दर्शन के लिए श्रद्धालुओं के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा रहेगा। इसके अलावा समारोह के दौरान जुलूस में भाग लेने वालों की संख्या को भी सीमित कर दिया गया, कम कर दिया गया। सार्वजनिक पंडालों में मूर्ति लाने और विसर्जन के लिए ले जाते समय 10 से अधिक लोग मौजूद नहीं होंगे। घर में मूर्ति लाने और विसर्जन के लिए ले जाते समय अधिकतम पाँच लोग ही मौजूद रहेंगे। उत्सव के दौरान जुलूस में भाग लेने वालों को अनिवार्य रूप से कोविड 19 रोधी टीके की दोनों खुराक लेनी ही होंगी। दूसरी खुराक लिए हुए पंद्रह दिन से अधिक समय होगा, होना चाहिए और कोरोना वायरस संक्रमण के नए मामलों में वृद्धि और महामारी की तीसरी लहर के खतरे के मद्देनजर बीएमसी ने सार्वजनिक गणपति पंडालों में दर्शन के लिए श्रद्धालुओं के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया। नागरिकों से त्योहार सादगी से मनाने की अपील की गई। बीएमसी ने कहा है कि कोविड 19 महामारी की तीसरी लहर के संभावित खतरे को देखते हुए श्रद्धालुओं को सार्वजनिक पंडालों में दर्शन करने से मना किया गया। तो 10 दिनों तक देश भर में मनाए जाने वाले गणेश चतुर्थी पर्व की शुरुआत शुक्रवार से शुरू हो चुकी है, यानी कि आज से। मुंबई समेत कई शहरों में त्योहार को बहुत धूमधाम से मनाया गया। गणेश चतुर्थी के मौके पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और इसके साथ साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राहुल गांधी आदि नेताओं ने देशवासियों को बधाई दी। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने ट्वीट किया, गणपति बप्पा मोरया। गणेश चतुर्थी के शुभ अवसर पर सभी देशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएँ। मेरी कामना है कि कोविड 19 के विरुद्ध किए जा रहे हमारे प्रयासों को विघ्नहर्ता गणेश सफल बनाएँ, सभी को सुख एवं शांति प्रदान करें। आइए हम सब कोविड अनुकूल व्यवहार करते हुए यह त्यौहार मनाएँ। आप सभी को गणेश चतुर्थी की मंगल कामनाएँ। यह पावन अवसर हर किसी के जीवन में सुख, शांति, सौभाग्य और आरोग्य लेकर आए। गणपति बप्पा मोरया। आपको बता चले, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और केरल के वायनाड से सांसद राहुल गांधी ने भी बधाई दी। उन्होंने ट्वीट कर कहा, हमारे देश की उन्नति के रास्ते का हर विघ्न दूर हो। सीएम योगी आदित्यनाथ ने लिखा, सभी प्रदेशवासियों को, श्रद्धालुओं को पावन पर्व श्री गणेश चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएँ। सिद्ध विनायक विघ्नहर्ता भगवान गणेश जी की कृपा सभी पर बनी रहे। समाज में सुख, शांति और समृद्धि का वास हो। जय श्री गणेश। कोरोना की संभावित तीसरी लहर को देखते हुए गणेश चतुर्थी के मौके पर महाराष्ट्र सरकार ने कई तरह की पाबंदियाँ लगा दी। आपको बता दें, मुंबई में पाँच या फिर उससे ज्यादा लोगों के एक साथ इकट्ठे होकर गणेश चतुर्थी को त्योहार मनाने पर पाबंदी है, रोक है। पुलिस के अनुसार मुंबई में सभी प्रमुख गणेश पंडाल वर्चुअल तरीके से भी पूजा पाठ कर प्रसारण कर सकेंगे।
रामपुर से सपा के लोकसभा सांसद आजम खान को तगड़ा झटका लग चुका है। आजम खान की रामपुर स्थित जौहर यूनिवर्सिटी की जमीन पर सरकार ने कब्जा कर लिया। आजम खान की याचिका इलाहाबाद उच्च न्यायालय से खारिज होने के बाद यूनिवर्सिटी की 70 एकड़ से ज्यादा जमीन पर सरकार ने कब्जा कर लिया। जौहर यूनिवर्सिटी की जमीन पर कब्जा करने के लिए रामपुर जिला प्रशासन की टीम गुरुवार को ही पहुंच गई थी। इस दौरान भारी संख्या में पुलिस फोर्स मौजूद थी। सदर तहसीलदार प्रमोद कुमार ने बताया है कि उच्च न्यायालय ने आजम खान की याचिका खारिज कर दी, जिसके बाद हम जमीन पर कब्जा करने आए हैं। गौरतलब है कि मौलाना मोहम्मद अली जौहर ट्रस्ट को साल 2005 में कुछ शर्तों पर इस विश्वविद्यालय का निर्माण करने के लिए जमीन दी गई थी। इन शर्तों का पालन नहीं करने के लिए राज्य सरकार ने जमीन अधिग्रहण की कार्रवाई शुरू कर दी। आजम खान ने इसे हाईकोर्ट में चुनौती दी थी। आजम खान के इस ट्रस्ट के अध्यक्ष हैं, जबकि उनकी पत्नी डॉक्टर तजीन फातिमा ट्रस्ट के सचिव और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम खान इस ट्रस्ट के सक्रिय सदस्य हैं।